तो बोलेरो रेंज में सबसे पहली बात जो आती है वो आती है इसके पेलोड को लेके कि भाई माल कितना लेके जाएगी। जनरल भाषा में अगर आप पहली बार देख रहे हो या पहली बार समझने की कोशिश कर रहे हो तो जीवीडब्ल्यू क्या होता है, गाड़ी का पूरा वेट होता है, ग्रॉस व्हीकल वेट होता है कि गाड़ी टोटल कितनी पासिंग में आती है, मतलब टोटल वे वजन कितना लेके जा सकती है। उसमें ड्राइवर का वजन, तेल का यानी फ्यूल या डीजल का वजन, आपका वजन और गाड़ी में डले गए लोड का वजन होता है, जिसको हम जीवीडब्ल्यू कहते हैं। तो ये अलग अलग जीवीडब्ल्यू में आती है, बट जनरली जनता को ज़रूरत होती है पेलोड की, यानी कि डाला में लोड कितना लेके जा सकती है, रेटेड लोड मतलब बिना ओवरलोड की पर्ची कटाए। तो Mahindra मैक्स जो पिकअप रेंज आ रही है वो आपको 1250, 1300, 1400, 1500, 1700 और 2000 किलो के हिसाब से आ रही है, मतलब दो टन तक आती है। मोटे मोटे तौर पे आप मानोगे तो आपको लगभग सवा टन से लेके दो टन तक ये गाड़ी मिलने वाली है। काफ़ी ब्रॉड रेंज है और सब में क्या मिलने वाला है आपको, ये मैक्स केबिन मिलने वाला है और ऑलमोस्ट सभी वेरिएंट्स के अंदर आपको LX और VXi variant मिलेगा। VXi और LXi में क्या डिफरेंस है वो हम वीडियो के आखिर में समझेंगे, बट आप ये समझो कि पेलोड के हिसाब से आपको गाड़ी साढ़े बारह सौ, आप साढ़े बारह सौ, तेरह सौ, चौदह सौ, पंद्रह सौ, सत्रह सौ, दो और दो हज़ार के पेलोड के साथ चूज कर सकते हो। अब अगर बात करी जाए Mahindra बोलेरो के मैक्स सीरीज वाले प्राइस की, तो इंट्रोडक्टरी प्राइसेस हमें दिखाए गए थे जब हम इसके लॉन्च इवेंट में गए थे, वो मैं एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ आपको अलग से, आपको एक स्क्रीन पे स्क्रीनशॉट लगा देता हूँ, आप चाहो तो पॉज करके देख लो और पढ़ लो कि आपको कौन सा वेरिएंट चाहिए। इतने सारे वेरिएंट इसमें अवेलेबल है। साथ में ध्यान रखना एक CNG वाला वेरिएंट भी अवेलेबल है जो लगभग 9 लाख रुपए के आसपास आपको मिलेगा। तो अब पेलोड के बाद जो सबसे मेन बात आती है वो बात आती है कि भाई इंजन कौन सा लगा है। Mahindra ने इंजन तो चेंज नहीं कर दिया, तो नहीं भाई, जो भी आपका पेलोड जाएगा वो जिस इंजन के साथ में जाएगा वो M two D I engine, वो जो पुराना वाला हमारा इंजन आता था टर्बो इसके अंदर अभी भी लगा हुआ है और पावर बढ़ा दिया है, मतलब उस इंजन में थोड़े बहुत ट्वीक किए, दो पावर फिगर्स के साथ में Mahindra इस इंजन को बेचता है। एटी एच पी में भी वही इंजन आता है, सेम वजन है, सेम सीसी है, सब कुछ सेम है, थोड़े सी ट्यूनिंग का फर्क है, इस कारण से आपको एक में आपको एटी एच पी मिलता है और एक में सत्तर horse power. H D range में आपको एटी एच पी मिलेगा, दो सौ बीस न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलेगा। वहीं अगर सिटी रेंज की आप बात करो तो अगर सिटी वाली आप गाड़ी लेते हो, सिटी रेंज से सिटी सीरीज से आप गाड़ी लेते हो तो सत्तर एच पी की पावर मिलेगी और दो सौ न्यूटन मीटर का टॉर्क। आ, अभी थोड़े से पावर बढ़े हैं हमारे, जब बी एस सिक्स टू में ये गाड़ी आई है नई वाली मैक्स लॉन्च करी है, क्योंकि पहले अगर आपको याद हो तो आपको 195 न्यूटन मीटर का टॉर्क मिलता था, मतलब जो कि थोड़ा सा कम था, और साथ में 65 एचपी की पावर जो कि अगेन कम थी, तो आपको पावर अब थोड़ी सी ज़्यादा मिलने वाली है इस इंजन के साथ में। इंजन के बाद अगर हम बात करें तो जो इसके अंदर क्लच लगाया गया है वो बिल्कुल पहले की तरह फील होता है। इवन दो टन वाली गाड़ी भी हमने काफ़ी चला ली, दो टन वाली गाड़ी कुछ फ़र्क नहीं पड़ता आपको, बिल्कुल लाइट क्लच है और गियर जैसा पहले था पाँच स्पीड का बिल्कुल वैसा का वैसा गियर रखा हुआ है, क्लच और गियर में कोई फ़र्क नहीं है। साथ ही साथ दोनों इंजन के साथ में जो क्लच लगाया गया और जो गियर बॉक्स लगाया गया वो आइडेंटिकल है, दोनों क्लच और गियर बॉक्स में कोई अंतर नहीं है। हालांकि इंजन का वेट कम होने से अब वो इंजन के फ्रिक्शन लॉसेस कम है तो माइलेज हल्का सा बढ़ा है, हम ऐसा मान सकते हैं। बट अगर बात करें गियर बॉक्स की तो पाँच स्पीड का वही गियर बॉक्स है और क्लच हमने ये दो टन वाली गाड़ी है ना, इसमें भी क्लच हैवी फील नहीं हुआ, मतलब क्लच में कुछ खास चेंजेस नहीं है। अगर पुराने वाली बोलेरो आपने चलाई है तो वही वाली सेम बोलेरो जो है वो यहाँ पे आपको मिलने वाली है।
और अच्छी बात यह कि पूरी through out the Bolero range, चाहे आप सिटी ले लो चाहे आप एच डी ले लो, सब में पावर स्टीयरिंग आपको मिलने वाला है। सिर्फ एक मॉडल है सिटी का 1.3, जिसके अंदर आपको मैनुअल स्टीयरिंग का ऑप्शन मिलता है, जो कि इन्होंने इंट्रोडक्टरी जब सितंबर के टाइम पे, सितंबर में लॉन्च किया था ना, चार पाँच महीने पहले, छः महीने पहले, तो उसमें सिर्फ मैनुअल का ऑप्शन है, वो भी अगर आप चाहो तो उसमें भी पावर ले सकते हो। बाकी throughout the range power steering मिलता है। एक और फायदा इसका होता है कि जब पावर स्टीयरिंग वाले जितने सारे वेरिएंट हैं, मतलब जब लगभग सारे वेरिएंट, उनमें डी प्लस थ्री की पासिंग मिलती है और तीन लोग बैठ के जा सकते हैं। तो वो एक मुझे बहुत अच्छा लगा कि पावर स्टीयरिंग दे दिया, तीन लोगों की सीटिंग दे दी, साथ में भाई टॉर्क फिगर माइलेज अच्छा है, पेलोड ज़्यादा बढ़िया कर दिया और पावर थोड़ा सा बढ़ा ही है पहले से। मैंने ऐसे हाथ रखने की कोशिश करी है, मैं छः फीट का हूँ और गाड़ी जो है आपको हाइट देखो गाड़ी की, वो पाँच फीट से ज़्यादा लगेगी, मतलब ये डाले की हाइट। क्यों? क्योंकि इसकी हाइट बढ़ा दी है, ये दो फीट का आने लगा है, पहले डेढ़ फीट का आता था, अब दो फीट का आने लगा है, मतलब ऑलमोस्ट छः सौ एम एम की इसकी हाइट हो गई है। आ, अब बात करेगा लोड डाला की, जो सबसे ज़्यादा ज़रूरी होता है, तो आपको 8.2 से लेके 10 फीट तक की डेक लेंथ मिल जाएगी। मतलब अगर आप सिटी में सबसे छोटी डेक लेंथ की बात करो तो आपको 8.2 फुट की लंबाई में मिलेगी। साथ में अगर आप बात करो इस पर्टिकुलर एच डी मॉडल की, जो दो टन पेलोड के साथ में ज़्यादा है, दस फुट तक ले सकते हो। अगर 1.7 की बात करो उसमें भी 10 फुट ले सकते हो। 9 फीट भी अगर आपको चाहिए, आपको लग रहा है ज़्यादा लंबाई है तो आप 9 फीट भी ले सकते हो। तो आठ फीट, आठ दशमलव दो फीट, आठ दशमलव पाँच फीट, नौ फीट, दस फीट, जो मर्जी है वो ले लो। ये वाली जो गाड़ी है वो छः फीट की चौड़ाई में आती है, जो कि बहुत ज़्यादा है, और साढ़े पाँच फीट का ऑप्शन भी इनके पास में कि अगर साढ़े पाँच फीट की चौड़ाई की आपकी ज़रूरत है तो वो ले लो। मतलब कार्गो एरिया इसका काफ़ी ज़्यादा बड़ा है। साथ ही साथ एक चीज़ और आपको यहाँ देखने को मिलेगी, जो दो टन वाली गाड़ी है या जिसमें दस फीट वाली डाला आती है, उस गाड़ी के अंदर आपको सोलह इंच के टायर उन्होंने डाल के दिए और बाकी सारी गाड़ियों में आपको पंद्रह इंच के ही टायर देखने को मिलेंगे। अच्छा, एक चीज़ बात की सात सोलह के टायर है, मतलब बहुत हैवी ड्यूटी टायर है। अगर आप देखोगे कुछ इससे और काफ़ी ऊपर सेगमेंट वाली, मतलब जो ओवरऑल पाँच टन जी वी डब्ल्यू वाली, छः टन जी वी डब्ल्यू वाली ट्रक्स भी हैं, उनमें भी सात सोलह के ही टायर्स आते हैं। अगर पंद्रह टन वाले टायर की भी हम बात करें तो वो भी दो सौ पंद्रह पिछहत्तर आर पंद्रह के टायर होते हैं, मतलब बड़े पैच के टायर होते हैं। सिर्फ बोलेरो का जो मैनुअल स्टीयरिंग वाला वेरिएंट है उसके अंदर आपको थोड़ा सा पतला टायर दिखेगा, one ninety five eighty R fifteen का, जो थोड़ा सा कम है। मतलब ऑब्वियसली उस गाड़ी का पेलोड भी कम है, गाड़ी में सारी चीज़ें कम है, डाला भी कम है, एट पॉइंट टू फीट का ही है, तो वो वैसा चीज़ है। बाकी टायर्स भी बढ़ाए हैं। साथ में एक चीज़ और बढ़ाई है इतने ज़्यादा लोड ले जाने के लिए, वो है इसके कमानी पट्टे या फिर लीफ स्प्रिंग। आओ बात करते हैं। अब इतना सारा लोड लेके जाना है तो उसके लिए क्या होता है ना, कमानियाँ बढ़ानी पड़ती है। क्यों? क्योंकि आप बाहर से बढ़वाओगे तो Mahindra ने कहा हम बढ़ा के दे देते हैं भैया, बाहर से बढ़वाने की कोई ज़रूरत नहीं है। ये जो दो टन वाली गाड़ी है उसमें पीछे की तरफ दस पट्टे कमानियाँ आती हैं, साथ ही साथ जो इसकी मास्टर लीफ आती है उसकी मोटाई या थिकनेस बढ़ा दी गई है। आगे की तरफ सात कमानियाँ इसके अंदर दे रखी है, मतलब अगर जो आप हैवी लोड वाली गाड़ी लोगे तो दस पट्टे पीछे हैं, सात पट्टे आगे, मतलब बहुत ज़्यादा जो है चीज़ें हैं।
इसके साथ में एक चीज़ और आपको देखने को मिलेगी कि जितनी आप जो है लोड कम कर दोगे उतने कमानी पट्टे कम हो जाएंगे, पर कहीं भी ऐसा नहीं होगा कि आपके कमानी जो है वो ओवरऑल आपको कम लगे। हाँ, और थिकनेस विकनेस बढ़ाइए, साथ में बुशेस वगैरह डालें, जिस कारण से फ़ायदा ये होता है कि वो चै चै पैपे की आवाज़ नहीं आती। साथ में ये जो कमानी आती है वो अंडर स्लंग नहीं आती, ओवर स्लंग आती है, मतलब एक्सल के ऊपर डाली गई है, मतलब बेहतर चीज़। एक चीज़ का और मुझे लोगों ने बोला था कि भाई बोलेरो झोला बहुत मारती है, तो हाँ कमानी के साथ में स्टेबलाइजेशन के लिए झोला ना मारे, आपकी गाड़ी टॉपल ना हो जाए या गाड़ी हिले डोले नहीं, इसके लिए एंटी रोल बार्स दे रखे हैं, जिसका बी रोल आप या फिर आप रोल देख रहे हो, फ्रेम देख रहे हो। तो मतलब गाड़ी में तो इम्प्रूवमेंट्स किए। आइए और बताता हूँ बोलेरो के बारे में। अब अगर इतने ऊपर लोड रखोगे तो मैंने बताया ना एंटी रोल बार झोला नहीं मारता, वो बात ठीक है। व्हील बेस बढ़ाया गया है गाड़ी का, थ्री टू नाइन जीरो का व्हील बेस हो गया, मतलब ऑलमोस्ट तैंतीस सौ एम एम आप मान लो, मतलब तीन मीटर से बहुत ज़्यादा का व्हील बेस है। आ, मतलब टायरों के बीच की दूरी जो है ना बोलेरो में अच्छी रखी है और ऑलमोस्ट ये कांस्टेंट व्हील बेस है, दिक्कत नहीं आएगी आपको कहीं भी, मतलब वो झोला मारने वाली प्रॉब्लम खत्म। अब हाइट भी तो होती है ना लोड की, तो अगर हम केबिन हाइट की बात करें तो 6.3 फीट की हो गई, मतलब वहाँ भी कुछ, मतलब आप मानोगे ना तो कुछ चिंदी का फर्क वहाँ भी आया, मतलब वो हाइट भी जो उन्होंने इंक्रीज करी है, तो ये वाला जो केबिन का हाइट है वो 6.3 फीट हो गया अगर आप बात करो इन एच डी सीरीज वाली की। और अगर सिटी सीरीज की भी बात करें तो वहाँ भी 6.1 फीट आता है, मतलब 6 फीट से ज़्यादा की गाड़ी की ओवरऑल हाइट है। तो चौड़ाई बढ़ा दी, लंबाई बढ़ा दी, क्या बढ़ा दी। इसके साथ में अगर गाड़ी की अब ओवरऑल लंबाई की बात करें तो ये वाली जो गाड़ी है वो साढ़े सत्रह फीट की लंबाई में है, मतलब यहाँ के डाले से अगर मैं आगे तक डाल दूंगा तो साढ़े सत्रह फीट की गाड़ी आएगी। साढ़े सोलह फीट की जो गाड़ी है वो सिटी सीरीज की भी आती है, मतलब ऑब्वियसली लेंथ पे डिपेंड करेगा कि आप कितनी डेक लेंथ वाली गाड़ी ले रहे हो, बट साढ़े सत्रह फीट का एक पिकअप बना देना अपने आप में बहुत कमाल की बात है। तो Mahindra ने यहाँ भी कमाल का काम किया है। और इतना ज़्यादा जब कमाल कर ही दिया था तो सिटी में आपने देखा था पैंतालीस लीटर का फ्यूल टैंक आता था, उसको आगे बढ़ाते हुए पंद्रह लीटर की कैपेसिटी और बढ़ा दी है और बोला है कि भाई पंद्रह लीटर का लोग एड ब्लू बढ़ा रहे हैं ना गाड़ियों में, हमने डीजल बढ़ा दिया, आपको बढ़ाना तो डीजल बढ़ाओ, मतलब साठ लीटर का डीजल टैंक है, sixty litre, six zero sixty litre का डीजल टैंक इस गाड़ी के अंदर आता है। और अब डीजल इतना ज़्यादा क्यों दे रही है कंपनी, क्योंकि माइलेज भी ज़्यादा देती है। अभी अगर बात करें सिटी सीरीज़ में तो वहाँ पे 7.2 किलोमीटर पर लीटर का क्लेम करते हैं ये लोग, कितना देती है। और अब यकीन मानो practical day to day life में अगर आप चलाओगे, हम तो गाड़ी गाड़ी घर पे हमारे, हम तो चला रहे हैं तीन चार दिन से, पंद्रह के आसपास का माइलेज हमें उस गाड़ी में मिल रहा है। अगर बात करें हम एच डी सीरीज़ के बारे में, अस्सी हॉर्स पावर वाली गाड़ी के बारे में, दो सौ बीस न्यूटन मीटर वाली गाड़ी के बारे में, तो इसका माइलेज भी बहुत अच्छा है। आप मान के चलो कि आप बारह के चौदह, बारह, चौदह, बारह, चौदह, डिपेंड कि आप कैसे चला रहे हो, कैसे ट्रैफिक में चला रहे हो, कैसे घाट पे चला रहे हो, क्या चला रहे हो, तो बारह से चौदह का वो भी मिलने वाला है। जो डीजल में जब एड ब्लू नहीं डाल रहे हो, यूरिया नहीं डाल रहे हो, तो बहुत कमाल का माइलेज होने वाला है। अब इतने सब पॉजिटिव के साथ में कुछ नेगेटिव्स भी हैं, मतलब इतनी सब चीज़ों का फीडबैक लिया तो एक फीडबैक और लेते कि बड़े मॉडल्स में एसी को एस एन ऑप्शन दे देते तो काम बन जाता, क्योंकि गाड़ी गर्मी में वाकई में गर्म हो जाती है। बहुत शौकिया लोग लेते हैं और इस बोलेरो के फ्लीट में मेजोरिटी ऑफ द पीपल वो है जो मार्केट लोड के लिए गाड़ी की बॉडी बनवा के सीबीसी लेके के चेचस लेके चलाते हैं। तो अगर एसी ले लेते तो वो माइलेज का जो प्रीमियम है वो पे कर सकते थे कि भैया एक या दो किलोमीटर का माइलेज कम मिल जाए हमें चलेगा, क्योंकि हम डायरेक्ट भाड़ा ले रहे हैं, बट हमें वो मिलना चाहिए। एक मॉडल भी आता था इनका कूल ड्राइव करके पहले, वो अब फिलहाल नहीं आता है या उसमें कुछ क्लैरिटी नहीं है, बट ब्लोअर्स दे रखे हैं अंदर केबिन में, तो आप चाहो तो आफ्टर मार्केट फिटमेंट ले लो, बट आफ्टर मार्केट फिटमेंट आप डीलरशिप से वारंटी वगैरह उन सबका टर्म्स कंडीशन पहले से पूछ के उसकी कहाँ से वायरिंग वगैरह होगी वो करना। तो ये एक चीज़ Mahindra ने मेजर मिस की है कि at least A C S N option देते। एक सवाल और मुझे आया था दो तीन दिन पहले कि लोगों ने पूछा था कि भाई फोर बाय फोर अवेलेबल है, तो हाँ जी फोर बाय फोर अगर आप नॉर्थ ईजन से हो या आपको ज़रूरत है तो फोर बाय फोर अवेलेबल है, मैक्स केबिन के साथ में अवेलेबल ही है। नॉर्मल बोलेरो लॉन्ग नोज के साथ चाहिए, शॉर्ट नोज के साथ चाहिए तो ऐसे आप ले सकते हो, बट ऑन ऑर्डर लगभग थोड़े दिन लगेंगे। आप पहले डीलरशिप के पास जाइए, इंक्वायरी रेस कीजिए, प्राइस बता देंगे वो आपको, गाड़ी फाइनल कीजिए, उसके बाद आपको गाड़ी कुछ दिनों में मिल जाएगी, मतलब बना ले आपके लिए बनाने डालेंगे वो ले वे के ऊपर। तो ये एक चीज़ और है। साथ में ये मैक्स केबिन के साथ में आने वाली बोलेरोस हैं, तो कुछ जो पुरानी वाली हमारी बोलेरो पिकअप थी उसमें कुछ मॉडल्स कंटिन्यू करेंगे बिना मैक्स केबिन के भी, बाकी सारी गाड़ियों में मैक्स केबिन आया। तो इस गाड़ी में सबसे ज़्यादा जो हीरो प्रोडक्ट था वो दो टन वाली गाड़ी थी कि दो टन हमने लोड डालने के लिए बोल दिया, रियल दो टन के लिए बोल दिया, क्योंकि उसमें चैसी लेंथ वगैरह वाकई बढ़ाई है और दस फीट का डाला दिया है और मैक्स केबिन डाला है, हाइट बढ़ाई है, टायर बढ़ाया, ये कुछ चीज़ें थी। बाकी गाड़ी में मैक्स केबिन ही लगाया, कुछ ज़्यादा खास नहीं। और एक चीज़ आपको ध्यान देने वाली है कि इसके जो कॉम्पिटिशन है, अगर आप कभी मार्केट में अपनी जेब में दस लाख रुपए, आठ लाख रुपए, बारह लाख रुपए लेके घूम रहे हो कि मेरे को पिकअप खरीदनी है, ये माल लेके जाना, ये लोड लेके जाना, हमारी बहुत सारी वीडियोस हैं वहाँ देख लो, नहीं देखना आपको मैं बता देता हूँ क्या क्या गाड़ियाँ और आपको दिख जाएंगी मार्केट में। सबसे पहली गाड़ी जो आपको दिख जाएगी अगर आप 1.5 टन के आसपास देख रहे हो तो वो टाटा की इंट्रा वी दिख जाएगी, कि इंट्रा वी सीरीज मतलब वी टेन से लेकर वी फिफ्टी तक वहाँ अवेलेबल है, वो एक दिख जाएगा। उसके बाद थोड़ा और हैवी देख रहे हो तो आपको टाटा योद्धा बारह सौ से लेकर दो हज़ार किलो तक मिल जाएगा, मतलब सेम पेलोड में मिलता है, बट उस गाड़ी के अपने एप्लीकेशन है वहाँ देखना, आपके बिजनेस के हिसाब से वो चीज़ें। इसके अलावा अशोक लेलैंड की बड़ा दोस्त सीरीज पूरी पूरी आती है, तो दोस्त में दोस्त लाइट भी आता है, दोस्त स्ट्रॉन्ग आता है, I one, I two, I four, बहुत सारे दोस्त वहाँ पे आते हैं। तो ये कुछ आपको प्रोमिनेंट जो इसके डायरेक्ट कंपटीशन में गाड़ियाँ दिखेंगी कि ये दिख जाएंगी कि भाई ये बोलेरो से डायरेक्ट आपको कॉम्पीट करते दिख जाएंगी। But again the matter of the fact is कि इसमें चार सिलेंडर इंजन है, कुछ गाड़ियों में तीन सिलेंडर इंजन ही आता है माइलेज वगैरह के लिए। इसकी रीसेल वैल्यू सबसे ज़्यादा है, ये पिकअप्स का राजा कही जाती है, पिछले बीस सालों से नंबर वन है भारत में, बोलेरो नाम से बिकती है। तो इसको बेचने नहीं जाते, कुछ गाड़ियों को चिपकाया जाता है, ये गाड़ी लोग चुंबक की तरह चिपक के आते हैं। तो ये कुछ बातें थी, मैंने उम्मीद कर रहा हूँ मैक्स के बारे में बहुत डिटेल आपको इन्फॉर्मेशन दे दी होगी, शायद डीलरशिप पे भी आपको इतने डिटेल में ब्रीफ करके इन्फॉर्मेशन ना मिले। अब अगर पसंद आए, इतनी मेहनत के लिए इतनी ज़्यादा चीज़ें हमने करी हैं, तो लाइक करके प्लीज़ जाना, आपके लाइक से ही जो है गाड़ी का तेल डलता है और हम जो है इतनी सारी वीडियोस बना पाते हैं। सब्सक्राइब प्लीज़ कर दीजिए। मिलेंगे आपसे बहुत जल्द ऐसी किसी वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, वंदे मातरम।